Hello guys, welcome back to my channel. आज मैं पोहा और मुरमुरे का मिक्सचर नमकीन की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और एकदम स्वादिष्ट बनके तैयार होता है, जिसे एक बार बनाकर हम दो महीने के लिए आराम से स्टोर करके रख सकते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर मुरमुरे ले लिया है। मुरमुरे को पहले अच्छे से साफ़ कर लेना है और मेरा मुरमुरे एकदम साफ़ है, क्लियर है। अब इसके बाद मैं जितना मुरमुरे ली हूँ उसका आधा मैं यहाँ पर पोहा ली हूँ। पोहा को भी बहुत ही अच्छे से साफ़ कर लेना है। इसमें धान का छिलका रहता है, थोड़ा सा डस्ट रहता है, उसको निकाल लेना है। अब यहाँ पर मैं लगभग एक कटोरी मूंगफली का दाना ली हूँ। इसमें मेन चीज़ यही है। अब इसके बाद मैं यहाँ पर गैस ऑन करके कढ़ाई गर्म कर लूँगी और इसमें लगभग दो से तीन छोटा चम्मच तेल ऐड करूँगी। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तब इसमें मैं मूंगफली का दाना ऐड कर दूँगी और इसे लो टू मीडियम फ्लेम में बहुत ही अच्छे से फ्राई करना है। इसे तब तक फ्राई करना है जब तक इसमें क्रैक क्रैक की आवाज़ ना आ जाए, तभी ये बहुत ही क्रिस्पी से फ्राई हो जाता है। जैसे ही अच्छे से फ्राई हो जाएगा तो हम इसे निकाल लेंगे, क्योंकि निकालने के बाद इसमें और कलर आ जाता है। अब यहाँ पर ये बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गया है। इसे कटोरी में हम इसे निकाल लेते हैं। ऐसे ही हमें इसे लो से मीडियम फ्लेम में ही अच्छे से फ्राई कर लेना है। अब यहाँ पर मैं कड़ी पत्ता ली हूँ। मैं इसे पहले तोड़ रही थी, लेकिन मैं सोची कि इसे ऐसे ही फ्राई कर लेती हूँ, इससे फ्राई करके निकालने में आसानी होगी। अगर हम इसे तोड़कर फ्राई करते हैं तो इसे निकालते निकालते ये जल जाता है, फिर इसमें कड़वापन आ जाता है। इसे बहुत ज़्यादा जलाना नहीं है, बस इसे क्रिस्पी होने तक अच्छे से फ्राई कर लेना है। इसे लो फ्लेम में ही फ्राई करना है। ये जब अच्छे से फ्राई हो जाएगा तो पता ही चल जाता है, एकदम क्रिस्पी सा लगता है। और इसे निकालने के बाद, ठंडा होने के बाद ये और ज़्यादा क्रिस्पी हो जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गया है। यहीं पर मैं तीन सूखी हुई मिर्ची ली हूँ, लाल मिर्ची। इसे भी लो फ्लेम में बहुत ही अच्छे से फ्राई कर लेंगे और ये बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाता है। इसे भी जलाना नहीं है, बस इसे हल्का सा फ्राई कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें अच्छा सा कलर आ गया है, तो इसे भी निकाल लेते हैं। अब यहाँ पर मैं एक छोटा चम्मच साबुत धनिया ली हूँ। इसे मैं अच्छे से लो फ्लेम में ही इसे फ्राई कर दूँगी। इसमें एकदम अच्छा सा खुशबू आ जाएगी, तब हम इसे निकाल लेंगे। इसे इस मिक्सचर में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। आप चाहे तो यहीं पर सौंफ का दाना भी अच्छे से फ्राई कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैं स्वाद अनुसार नमक और हल्दी का पाउडर और थोड़ा सा ही लाल मिर्च का पाउडर ऐड करूँगी और इसे अच्छे से मिला देंगे। अब इसके बाद हम इसमें पोहा ऐड करेंगे और इसे बहुत ही अच्छे से फ्राई कर लेना है। मसाला तेल में ही डालने से इसमें बहुत ही अच्छा कलर आता है। अगर हम मसाला बाद में डालते हैं तो कलर उतना अच्छा नहीं आता।
अब इसे लो टू मीडियम फ्लेम में जब तक फ्राई करना है तब तक ये बहुत ही अच्छे से क्रैक ना हो जाए, एकदम क्रिस्पी ना हो जाए। इसे बहुत ही क्रिस्पी होने तक बहुत ही अच्छे से फ्राई करना है, नहीं तो इसमें कच्चापन लगेगा। अगर आपका पोहा पतला पोहा है तो बहुत ही कम समय में हो जाएगा और ये मोटा पोहा है तो इसमें लगभग पाँच से सात मिनट लगा फ्राई होने में। अब यहाँ पर अच्छे से फ्राई हो गया है, इसे भी निकाल लेती हूँ। अब यहाँ पर मैं कढ़ाई वापस से रख दी हूँ और इसमें दो छोटा चम्मच तेल ऐड करूँगी। अब यहाँ पर मैं आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल कश्मीरी मिर्च का पाउडर और यहाँ पर आधा छोटा चम्मच नमक ऐड की हूँ। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिए और इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेना है और इस मसाले में मुरमुरे को ऐड कर देंगे और मुरमुरे को मसाले में बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसे लो फ्लेम में बहुत ही अच्छे से इसे फ्राई कर लेना है। इसे जब तक फ्राई करना है तब तक ये बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी ना हो जाए और ये ध्यान रखना है कि मुरमुरे को लो फ्लेम में ही फ्राई कर लेना है और इसमें हाई या मीडियम फ्लेम नहीं रखना है क्योंकि ये बहुत ही जल्दी जलने लगता है। आप भी अपने घर में ज़रूर से ट्राई कीजिए, बहुत ही क्रिस्पी और बहुत टेस्टी नाश्ता बन के तैयार होता है। ये बच्चों बड़ों सबको बहुत ही पसंद आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत ही क्रिस्पी हो गया है। तब हम यहाँ पर गैस बंद कर देंगे और इसे निकाल लेंगे। इसे अब एक थाली में निकाल लेते हैं। इसके बाद हम पोहा जो फ्राई किए थे उसे इसमें ऐड कर लेंगे। यहाँ पर हम मूंगफली और कड़ी पत्ता जो भी फ्राई किए थे सबको इसमें मिक्स कर लेंगे। इसे आप जिसे भी खिलाएँगे कोई बता ही नहीं पाएँगे इसके इसे घर में बनाया है, एकदम मार्केट जैसा लगता है और टेस्ट तो मार्केट से भी बहुत ही अच्छा लगता है। अब यहाँ पर मैं मिक्सचर ऐड करूँगी, इससे टेस्ट और बढ़ जाता है। यहाँ पर मैं कड़ी पत्ता को थोड़ा सा तोड़ रही हूँ और इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और खुशबू बढ़ जाती है। यहाँ पर मैंने मिक्सचर ऐड कर लिया है और सबको बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपको कैसे लग रहा है मुरमुरे और पोहे का मिक्सचर नमकीन, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अब यहाँ पर मैं फ्राई की हुई मिर्च को ऐड कर दूँगी और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जैसे ही ठंडा हो जाएगा तो इसे एयर टाइट कंटेनर में भर लेंगे और इसे लगभग दो से ढाई महीने तक आराम से इसे स्टोर करके रख सकते हैं। बहुत ही क्रिस्पी और एकदम टेस्टी बनकर तैयार होता है। आप इसे बच्चों को खिलाइए, इसके टिफ़िन बॉक्स में दे सकते हैं, बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है और घर का है तो हाइजीनिक भी होता है। आज का वीडियो कैसे लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। I hope आज की रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, राधे राधे। अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए। Thanks for watching.